नमस्कार, आज पौष्टिक, हेल्दी, स्वादिष्ट और गुणों से भरपूर बथुए का रायता बनाएंगे। इसको सर्दियों में खूब खाया जाता है। यहाँ पर मैंने 400 से 500 ग्राम बथुआ लिया है। आप अपने आवश्यकता के अनुसार कम या ज़्यादा कर लेंगे। बथुआ की नरम पत्तियां तोड़ लेंगे और मोटी टहनी को अलग कर देंगे। बथुआ की पत्तियों में सुराख या खराब नहीं होनी चाहिए। बथुआ में विटामिन ए और सी भरपूर मात्रा में होता है। कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में होता है। हरी सब्जी है ये। बथुए का सेवन हमें जरूर करना चाहिए। सभी बथुए की पत्तियां तोड़ ली हैं और मोटी टहनियों को हमने अलग कर दिया है। बथुआ को अच्छी तरह से बहते पानी में दो से तीन बार धो लेंगे, क्योंकि इसमें बहुत मिट्टी होती है। धोकर इसको छन्नी में डाल देंगे ताकि पानी निकल जाए। एक पैन या पतीला लेकर उसमें दो कप पानी डाल देंगे। पानी इतना लें कि उसमें पत्तियां डूब जाएं और इसको हिलाकर दबाकर ढक देंगे और ढककर पाँच मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट के बाद इसको हिला देंगे ताकि पत्तियां नरम और पक जाएं एक जैसी। इसको हिलाने के बाद दोबारा से ढक देंगे। पाँच मिनट के बाद पत्तियां पक गई और अच्छी तरह से नरम भी हो गई हैं। गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। पानी निकाल देंगे, पानी फेंकेंगे नहीं, इसका हम सूप भी बना सकते हैं और आटा भी गूंद सकते हैं। पत्तियों को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। बथुआ पूरी तरह से ठंडा हो गया है। एक ग्राइंडर जार लेंगे, उसमें बथुए को डालकर थोड़ा सा पानी डालकर एक डेढ़ चम्मच के करीब, अगर नहीं भी डालेंगे तो भी हमारा पेस्ट अच्छी तरह से बन जाएगा। बथुए को हमने बारीक नहीं करना है, हल्का मोटा रखेंगे। पेस्ट हमारा अच्छी तरह से हल्का दरदरा हो गया है। अब हम रायता बनाएंगे। यहाँ पर डेढ़ कप के करीब दही, 500 ग्राम के करीब दही लिया है। दही को हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे और इसमें बिल्कुल भी छोटे-छोटे टुकड़े दही के नहीं रहने चाहिए, लम्स नहीं रहने चाहिए, क्रीमी जैसा टेक्सचर बना देंगे।
अब कुछ मसाले लिए हैं, काला नमक, सादा नमक, कद्दूकस किया हुआ अदरक, लाल मिर्च पाउडर, भुना जीरा पिसा हुआ और तड़के के लिए हरी मिर्ची दो से तीन, राई और कड़ी पत्ता। सबसे पहले हम सभी मसालों को दही में डाल देंगे। और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ऐसा करने से मसाले जो हैं दही में अच्छी तरह से घुल जाएंगे और इनका स्वाद भी आ जाएगा। सभी मसाले दही में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं, दही में घुल गए हैं। इसको बड़े बाउल में डाल देंगे। एक दो चम्मच पानी डालकर दही में डाल देंगे। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें पेस्ट डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बथुए का पेस्ट और दही आपस में अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए ताकि दही, बथुआ और मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और उनका स्वाद आ जाए। दही और बथुआ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। रायता बनकर तैयार है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम तड़का लगाकर इसको बनाएंगे। तड़का लगाने से स्वाद और बढ़ जाता है। एक पैन लेंगे, पैन में तेल डाला, तेल गरम हो गया, उसमें डाल दी राई, हरी मिर्ची, कड़ी पत्ता, लाल मिर्च। तड़के को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम रायते में डाल देंगे। तड़का हल्का ठंडा हो गया है, रायते में डाल दिया है। तड़के को ठंडा करके ही रायता में डालें। अगर हम गरम डालेंगे तो दही फट जाएगा और स्वाद खराब हो जाएगा। रायता बनकर तैयार हो गया है। आप इसे चपाती, परांठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। मजा लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए। आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकती।